नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है। मानसून 2024 ख़त्म हो चुका है और हमारे द्वारा 107 परसेंट बारिश का पूर्वानुमान किया गया था, जिसमें 108 फ़ीसदी बारिश दर्ज की गई है, सिर्फ कुछ राज्यों को छोड़ करके, और लगभग पूर्वानुमान सही साबित हुआ है। और अब सबकी नज़र विंटर फोरकास्ट और पोस्ट मानसून 2024 फोरकास्ट के बारे में है, क्योंकि अब फसल कटाई का समय है और नई फसल बोने का भी समय आने वाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो में पोस्ट मानसून सीज़न यानी कि अक्टूबर नवंबर के बारे में बात की जाएगी और विंटर फोरकास्ट यानी कि दिसंबर से लेकर फरवरी तक का पूर्वानुमान के लिए अलग से वीडियो तीन चार दिन में अपलोड किया जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले एल नीनो सदर्न ऑसिलेशन की बात की जाए तो यह डेवलप हो चुका है और हल्का लानीना हो चुका है और इंडियन ओशन डाइपोल की स्थिति न्यूट्रल है और एमजेओ अभी इंडियन ओशन में प्रवेश करने वाला है। अभी यह फ़ेज़ वन और टू के बीच में है, जो कि अगले एक महीने के दौरान भारतीय उपमहाद्वीप में अपना असर डालने वाला है और लगभग 30 तारीख तक फ़ेज़ एक से लेकर सात में ट्रेवल करेगा। जब यह फ़ेज़ फोर से लेकर छः के बीच में होगा तो इंडिया में ज़्यादा असर रहेगा। फ़िलहाल अगर तापमान की बात की जाए तो अक्टूबर के महीने में देश भर में तापमान सामान्य के आसपास रहने की संभावना है और अधिकतम तापमान थोड़ी बहुत सामान्य से ज़्यादा रह सकते हैं, खासकर उत्तर और उत्तर पश्चिम भारत के राज्यों में, जिसमें राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और पहाड़ी राज्य शामिल हैं। यहाँ अधिकतम तापमान थोड़ी बहुत ज़्यादा रह सकता है, लेकिन न्यूनतम तापमान सामान्य से दो से लेकर चार डिग्री तक औसत नीचे रह सकते हैं। तो तो दोस्तों जितने भी उत्तरी भारत, मध्य भारत और उत्तर पूर्वी भारत के साथ साथ राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा के भाग हैं, यहाँ न्यूनतम तापमान सामान्य या सामान्य से थोड़ी कम और अधिकतम तापमान सामान्य से थोड़ी बहुत ज़्यादा रह सकते हैं, लेकिन टोटल यह माह तापमान के लिहाज से अच्छा साबित हो सकता है और सुहावना मौसम रहने की संभावना है। लेकिन नवंबर के महीने में तापमान के लिहाज से ज़्यादा बढ़ोतरी देखी जाएगी और औसत तापमान सामान्य से ज़्यादा रह सकता है। इसमें अधिकतम और न्यूनतम दोनों तापमान सामान्य से ज़्यादा रह सकते हैं। इसमें उत्तर भारत और कुछ उत्तर पश्चिम भारत के साथ साथ मध्य भारत के हिस्सों में सामान्य से ज़्यादा तापमान रह सकते हैं, लेकिन दक्षिण भारत और पूर्वी भारत में सामान्य के आसपास तापमान की संभावना है। यदि अब बारिश की बात की जाए तो एक से लेकर दस अक्टूबर के बीच में उत्तरी भारत और उत्तर पश्चिम भारत में बारिश में थोड़ी कमी रह सकती है। साथ में पूर्वी भारत में भी बारिश में कमी की संभावना है, लेकिन उत्तर पूर्वी भारत और दक्षिण भारत में सामान्य से ज़्यादा बारिश होने की संभावना है। महाराष्ट्र, दक्षिणी गुजरात और कुछ मध्य प्रदेश के दक्षिणी हिस्से, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, उड़ीसा के साथ साथ आंध्र प्रदेश में सामान्य या फिर सामान्य से ज़्यादा बारिश और कुछ एक से लेकर दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, एक जिसमें से पहला वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पाँच से लेकर सात तारीख के बीच, दूसरा आठ से लेकर ग्यारह तारीख के बीच आ सकता है, जिससे उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों में बर्फबारी और बारिश का दौर आ सकता है। इसके साथ साथ राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में भी खंड बारिश के रूप में इन दो सिस्टम का असर हो सकता है। कुछ इलाकों में सामान्य बारिश तो कुछ इलाकों में सामान्य से कम बारिश इस दौरान हो सकती है। मध्य भारत के राज्यों में सामान्य से कम बारिश की संभावना है, जिसमें मध्य प्रदेश में सामान्य से कम, बिहार और झारखंड में सामान्य से कम बारिश हो सकती है। 11 से लेकर 20 अक्टूबर के बीच मध्य भारत के भागों में और कुछ उत्तर भारत के भागों में बारिश में बढ़ोतरी देखने के जाने की संभावना है और अरब सागर बंगाल की खाड़ी में सिस्टम देखे जाएँगे, जिसमें लो प्रेशर सिस्टम से लेकर के डिप्रेशन तक बन सकते हैं। इसमें से तूफान बनने की संभावना भी लगभग 30 से लेकर 40 प्रतिशत है, जिसमें अरब सागर में तूफान की संभावना 40 से लेकर 50 प्रतिशत है और बंगाल की खाड़ी में इस दौरान तूफान की संभावना लगभग 20 से लेकर 30 प्रतिशत है। दोनों ही समुद्रों में से एक समुद्र में डिप्रेशन बन सकता है और एक लो प्रेशर सिस्टम लगभग 11 तारीख से लेकर 16 तारीख के बीच या फिर साइक्लोनिक सर्कुलेशन अपना असर पूर्वी भारत और मध्य भारत के राज्यों में डाल सकता है, जिसमें मध्य प्रदेश से लेकर महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश तक सामान्य या सामान्य से ज़्यादा बारिश हो सकती है। साथ में गुजरात, राजस्थान के दक्षिणी भाग और एक दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस भी आ सकते हैं, जिसकी वजह से जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब, हरियाणा समेत राजस्थान के कुछ भागों में सामान्य के आसपास बारिश हो सकती है और बर्फबारी के रूप में थोड़ी बहुत कमी भी रह सकती है। लेकिन इस दौरान यदि बंगाल की खाड़ी या फिर अरब सागर में सिस्टम उभरता है तो लगभग 16 या फिर 17 तारीख से लेकर 20 तारीख के बीच गुजरात, राजस्थान के दक्षिणी भागों में बारिश में थोड़ी बढ़ोतरी देखे जाने की संभावना है और साथ में मध्य प्रदेश के भागों में भी बारिश देखी जाएगी। इसके बाद 21 तारीख से लेकर 31 तारीख के बीच जो है बंगाल की खाड़ी में एक सिस्टम उभर सकता है, जिसके तूफान बनने की संभावना 40 से लेकर 60 प्रतिशत है। साथ में अरब सागर में जो सिस्टम डेवलप होने की उम्मीद है वो सिस्टम जो है उत्तर भारत के साथ साथ गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा तक थोड़ा बहुत अपना असर डाल सकता है, जिसकी वजह से सामान्य से ज़्यादा बारिश गुजरात के हिस्सों में, महाराष्ट्र के हिस्सों में, मध्य प्रदेश के हिस्सों में हो सकती है। साथ में राजस्थान के दक्षिणी भागों में सामान्य से ज़्यादा बारिश हो सकती है और राजस्थान के उत्तरी भाग, पंजाब, हरियाणा में कुछ स्थानों में सामान्य से ज़्यादा और कुछ स्थानों में थोड़ी बहुत डेफिशिएंसी भी रह सकती है। लेकिन इस दौरान सामान्य से ज़्यादा बारिश होने के चांस देश के विभिन्न भागों में रहेंगे। सिर्फ पूर्वी भारत के भागों में इस दौरान सामान्य से कम बारिश हो सकती है, बाकी सभी राज्यों में सामान्य या फिर सामान्य से ज़्यादा बारिश इस दौरान हो सकती है। एक अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर के बीच देश भर में सामान्य से ज़्यादा बारिश लगभग 110 से लेकर 120 फीसदी तक बारिश हो सकती है। और इसके अलावा मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात के कुछ भाग, राजस्थान के दक्षिणी भाग समेत उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भागों और कुछ कुछ झारखंड के भाग, छत्तीसगढ़ के भाग और उड़ीसा के भागों समेत दक्षिण भारत के विभिन्न भागों में सामान्य या फिर सामान्य से ज़्यादा बारिश हो सकती है। उत्तर भारत के राज्यों में, जिसमें पंजाब, हरियाणा के 60 से 70 फ़ीसदी स्थानों में लगभग सामान्य के आसपास बारिश और 30 फ़ीसदी स्थानों में थोड़ी बारिश में कमी रह सकती है। पहाड़ी भागों में भी, जिसमें जम्मू कश्मीर के पश्चिमी भागों में सामान्य से ज़्यादा बारिश और जम्मू कश्मीर के पूर्वी तथा हिमाचल प्रदेश के जो भी ऊपरी भाग होंगे उसमें सामान्य से कम बारिश या फिर बर्फबारी हो सकती है। उत्तर प्रदेश, बिहार समेत उत्तर पूर्वी भारत में भी सामान्य के आसपास बारिश होने की संभावना है। लगभग इस हिसाब से इस पूरे माह में सामान्य बारिश हो सकती है। यदि नवंबर की बात की जाए तो इस दौरान उत्तरी और उत्तर पश्चिमी भारत में सामान्य से कम बारिश की संभावना अभी के अनुसार दिख रही है और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस लगभग तीन से चार तक अपना इफ़ेक्ट डाल सकते हैं, जिसमें पहाड़ी राज्यों में कुछ बर्फबारी हो सकती है। बाकी राजस्थान समेत पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के उत्तरी भागों में बारिश में कुछ कमी रहने की संभावना है, लेकिन साउथ ईस्ट मानसून के पीक लेवल पे आने की संभावना है और दक्षिण भारत के राज्यों में सामान्य से ज़्यादा बारिश होने की उम्मीद इस दौरान दिख रही है। साथ में बंगाल की खाड़ी में एक से लेकर दो सिस्टम उभरने की संभावना है, जिसमें से एक तूफान बनने की संभावना नवंबर में बंगाल की खाड़ी में दिख रही है, जिसका ट्रैक अभी के अनुसार जो है चेन्नई से लेकर के आंध्र प्रदेश के कोस्ट या फिर उत्तर पूर्व की ओर रहने की संभावना है। अगर ऐसा ट्रैक रहता है तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और कुछ झारखंड, साथ में गुजरात के भागों में भी थोड़ा बहुत असर हो सकता है। यदि ओवरऑल देखा जाए तो दक्षिण भारत में सामान्य से 120 से लेकर 130 फीसदी और उत्तर और उत्तर पश्चिम भारत में सामान्य से लगभग 60 से लेकर 70 फीसदी तक बारिश होने की संभावना है। इस प्रकार से देश भर में सामान्य बारिश हो सकती है और लगभग पंचानवे से लेकर 105 फीसदी के बीच बारिश होने की संभावना नवंबर के महीने में दिख रही है। तो दोस्तों, आगे जो भी चेंजेस आते हैं हम आपको अपडेट करते रहेंगे। आप हमारे साथ रेगुलर जुड़े रहिए, हम आपको पल पल की जानकारी देते रहेंगे। साथ में विंटर फोरकास्ट भी दो तीन दिन में आ, में आने वाला है। तो दोस्तों उस वीडियो का इंतज़ार कीजिए, जल्द ही वो वीडियो अपलोड होगा। आप सभी का धन्यवाद।